एपिसोड शुरू होता है और हमें दिखाया जाता है कि मिस जाओ सभी स्टूडेंट्स को ग्राउंड में लेकर आ जाती हैं और सभी को रूल समझा देती हैं, जिस पर वो सभी स्टूडेंट्स को गुस्सा करते हुए कहती हैं कि तुम सभी को याद रहे कि इस गेम में तुम कोई भी चीटिंग नहीं कर सकते और यदि तुम चीटिंग करते हो तो तुम्हें याद ही होगा कि तुम्हारी पिछली क्लास के साथ क्या हुआ। और इसके साथ ही मिस जाओ सभी स्टूडेंट्स को वहाँ पर भागने के लिए कह देती हैं, जिस पर सभी स्टूडेंट्स काफ़ी तेज़ी से भागना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पर हमें सभी स्टूडेंट्स को दिखाया जाता है जो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से दौड़ रहे होते हैं और वहीं हमें युवा भी दिखाया जाता है जो काफ़ी ज़्यादा स्लो होता है और उसकी हालत बहुत ही बुरी हो रही होती है। और सभी स्टूडेंट्स जल्दी ही अपने राउंड सारे कंप्लीट कर लेते हैं और वहीं युवा अभी भी दौड़ ही रहा होता है और वो काफ़ी ज़्यादा धीरे होने की वजह से अपने राउंड कंप्लीट नहीं कर पाता और उसे अपने राउंड कंप्लीट करने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रही होती है। और आखिर में आकर सभी स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा थक जाते हैं और इवन वहाँ पर वांगडोंग भी थका हुआ होता है और वहीं यूहाओ अभी भी सबसे पीछे होता है और कुछ स्टूडेंट्स तो कहते हैं कि यूहाओ ही हारेगा इस मैच में क्योंकि वो सबसे ज़्यादा वीक है और सबसे ज़्यादा पीछे वो भी है। और फिर हमें यूहाओ दिखाया जाता है जो काफ़ी ज़्यादा धीरे धीरे अभी भी भाग ही रहा होता है, जिस पर सभी स्टूडेंट्स देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक होते हैं और कहते हैं आखिर ये लड़का कर क्या रहा है। वहीं वांगडोंग ये बात भी कहता है कि सभी स्टूडेंट्स और सभी टीचर जानते हैं कि यूहाओ की physical strength and soul power काफ़ी ज़्यादा लो है, लेकिन वहीं यूहाओ की विल पावर काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये किसी भी चीज़ को करने में अपनी हार नहीं मानता और अपना पूरा बेस्ट देता है। और यूहाओ काफ़ी ज़्यादा थक चुका होता है, लेकिन यूहाओ कहता है कि नहीं, मैं ये ज़रूर करूँगा। यूहाओ सोचते हुए कहता है कि मुझे किसी भी तरह से सोल गाइडेंस डिपार्टमेंट में ज्वाइन जरूर होना पड़ेगा, क्योंकि मैं वहां पर जाकर अपनी सोल पावर को और भी ज़्यादा बढ़ा सकता हूं और तो और मैं वहां पर जाकर soul guidance cannon and weapons का भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। और यहाँ पर दिखाया जाता है कि यूहाओ की बॉडी पूरी तरह से एग्जॉस्ट हो रही होती है, लेकिन वहाँ पर यूहाओ के लगातार कोशिश करने के बावजूद अचानक से ही यूहाओ की बॉडी में सोल एनर्जी धीरे धीरे फैलने लगती है, जिसकी वजह से यूहाओ को थोड़ी ताकत मिलने लगती है। और इससे हमें लग रहा है कि यूहाओ की फिजिकल स्ट्रेंथ पहले से ज़्यादा रिकवर होने लगी है। और ये जानते ही यूहाओ कहता है कि मुझे किसी भी तरह हार नहीं मानना और मुझे आगे बढ़ता ही रहना चाहिए, जिसकी वजह से मैं स्कूल का स्कूल के अपने सभी टेस्ट पार कर सकता हूँ। और यूहाओ अभी भी अपनी हार नहीं मानता और लगातार ही धीरे धीरे सभी चक्कर अपने कंप्लीट करते जा रहा होता है। और वहीं सभी स्टूडेंट्स यूहाओ को देख काफ़ी ज़्यादा शौक हो रहे होते हैं और सभी स्टूडेंट्स ये भी कहते हैं कि यूहाओ तो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा, लेकिन इसके बावजूद भी वो हार नहीं मान रहा। और वहीं पर हमें वांगडोंग को दिखाया जाता है जो यूहाओ को देख काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और कहता है कि यूहाओ की विल पावर सच में काफ़ी कमाल की है, ये लड़का जैसी मर्जी मुसीबत हो ये उसे पार जरूर कर लेता है। जिस पर वांगडोंग भी खुश होते हुए यूहाओ का साथ देने के लिए उसके साथ दौड़ने पर लगता है। और वहीं पर बैठे बाकी स्टूडेंट्स यूहाओ को देख काफ़ी ज़्यादा डेस्परेट हो जाते हैं और वो कहते हैं कि यूहाओ सच में कमाल का है, हमें भी हार नहीं माननी चाहिए और यूहाओ की तरह मेहनत करना चाहिए। और वो सभी भी एक एक कर यूहाओ के साथ भागना शुरू कर देते हैं। और दूसरी तरफ मिस जाओ भी इन सभी को देख रही होती हैं और वहां पर हमें वांगडोंग और यूहाओ को दिखाया जाता है, जो वांगडोंग यूहाओ की सहायता करते हुए दोनों ही एक साथ अपने राउंड्स कंप्लीट कर रहे होते हैं। और ये सभी बिना रुके ही आगे बढ़ते ही जा रहे होते हैं, लेकिन अचानक से ही इन सभी नेक्स्ट क्लास की रिंग बज जाती है।
जो सुन इन सभी के जान में जान आती है। और फिर मिस जाओ वहाँ पर आती हैं और सभी स्टूडेंट्स को कहते हैं कि जैसा कि मैंने तुम्हें रेस शुरू होने से पहले ही बताया था कि जब तक नेक्स्ट क्लास के रिंग ना बजे तब तक तुम सभी को भागते ही रहना है, लेकिन उसके बावजूद तुम सभी रास्ते में रुक गए थे। और वहीं युवाओं की बात की जाए तो युवाओं लगातार ही तब से दौड़ते ही रह रहा है और तुम सभी फेल हो चुके हो और फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। फेल हुए स्टूडेंट्स को मैं आज बाहर नहीं निकालूंगा क्योंकि सभी स्टूडेंट ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है। और फिर जैसा कि मैंने तुम सभी को पहले भी बताया था कि इसके साथ ही मैं तुम्हारी क्लास का लीडर भी चुनने वाली हूँ, जिस पर सभी स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और मिस जाओ सीधे ही युवाओं का नाम ले लेती हैं और कहती हैं कि आज से यही तुम्हारी क्लास का लीडर होने वाला है। और युवाओं का नाम सुन सभी स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। और फिर इसके साथ ही युवाओं के काफ़ी ज़्यादा दोस्त बनने लगते हैं और वांगडोंग युवाओं से कहता है कि युवाओं सच में तुम कमाल के हो, तुम्हारी जैसी will power हमारी नहीं है, लेकिन हाँ हम तुम्हारी तरफ बनने की ज़रूर कोशिश करेंगे। और इसके साथ ही हमारा ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है।